Ferrous fumarate vitamin B twelve और फॉलिक एसिड टैबलेट ये कॉम्बिनेशन मेडिसिन्स हैं जो कि एनीमिया को ट्रीट करता है या फिर आप लोगों को एनीमिया से बचाएगा। एनीमिया एक ऐसी कंडीशन होती है जिसके बीच में आप लोगों की बॉडी के बीच में रेड ब्लड सेल्स का नंबर जो है वो लो हो जाता है और ये जो है आयरन की डेफिशिएंसी की वजह से जो है हो सकता है, या फिर जिसको कि फोलेट भी बोल सकते हैं तो उसकी डेफिशिएंसी से जो है होता है। आयरन एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मिनरल होता है हमारी बॉडी के लिए जो कि रेड ब्लड सेल्स को प्रोड्यूस करता है। विटामिन बी ट्वेल्व जो है ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी बॉडी के नॉर्मल ब्लड सेल्स के लिए और साथ में ही नर्व्स के लिए। फॉलिक एसिड जो है ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है हमारी बॉडी के लिए और हेल्थी सेल्स के लिए, स्पेशली रेड ब्लड सेल्स के लिए। फेरस फ्यूमरेट जो है ये एक आयरन की टाइप है और फॉलिक एसिड जिसको कि फोलेट we बोलते हैं वो जो है विटामिन वी की एक टाइप है और पर्टिकुलरली जो विटामिन वी नाइन जो है होता है। फॉलिक एसिड जो है इसको प्रेगनेंसी से पहले भी जो है डॉक्टर्स जो हैं वुमेंस को रिकमेंड करते हैं या फिर ड्यूरिंग the pregnancy के दौरान भी जो है इसको यूज़ किया जाता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि 400 माइक्रोग्राम फॉलिक एसिड टैबलेट जो है हर दिन जो है एक प्रेग्नेंट वुमेन जो है ले, प्रेगनेंसी से पहले ही जो है इनको लेना स्टार्ट कर देना चाहिए अगर कोई प्रेगनेंसी को प्लान कर रहा है। और इसको कॉन्टीन्यूसली जो है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होगा कि आप लोग 12 वीक्स तक जो है इसको कंटिन्यू रखें। तो जो भी वुमेंस एनफ फॉलिक एसिड्स को लेती हैं प्रेगनेंसी से पहले और वो प्रेग्नेंट होना चाहती हैं तो ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है उनके बेबी के लिए। उससे जो भी मेजर बर्थ डिफेक्ट्स होते हैं तो उनसे बचा जा सकता है, जैसे कि बेबी की ब्रेन के डेवलपमेंट होना, स्पाइन्स के डेवलपमेंट होना, तो उनके डिफेक्ट से जो है बच सकते हैं फॉलिक एसिड्स की वजह से। तो ये जो बर्थ डिफेक्ट्स जो होते हैं इनमें सिंपली न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स जो है होते हैं। तो वुमेंस को जो है फॉलिक एसिड्स को हर दिन लेना चाहिए और प्रेगनेंसी से पहले ही जो है उनको स्टार्ट कर देना चाहिए और प्रेगनेंसी के दौरान भी जो है इनको यूज़ करना चाहिए, जिससे कि वो न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट से जो है बच सकती हैं। तो इस मेडिसिन्स को जैसे कि आप लोगों के डॉक्टर आप लोगों को बोलते हैं तो वैसे कि वैसे एग्जैक्टली आप लोगों को जो है प्रॉपर डोसेस में और प्रॉपर ड्यूरेशन के ऊपर जो है इनको लेना है। और आप लोगों को जो है इसको खाना खाने के एक घंटे से पहले जो है आप लोग इसको ले सकते हैं। एम्प्टी स्टोमक के बीच में आप लोगों को इसको जो है लेना है, या फिर आप लोग जो खाना खाने के दो घंटे के बाद जो है इसको लें तो उससे क्या होता है कि प्रॉपर एब्जॉर्प्शन हो जाती है इस मेडिसिन्स की। तो आप लोगों को जब भी जो है इस मेडिसिन्स को जो है लेना है तो एक फुल ग्लास ऑफ वाटर के साथ जो है इस मेडिसिन को आप लोग लें और क्रश वगैरह जो है इस मेडिसिन को आप लोग ना करें, फुली होल मेडिसिन को जो है आप लोग स्वलप कर दें। अगर हम लोग जो है कॉम्पोजिशन की बात तो इस मेडिसिन के बीच में ferrous fumarate 200 mg present होता है। विटामिन बी ट्वेल्व जिसको कि कोबालामिन we बोलते हैं वो 5 एम सी जी प्रेजेंट होता है। Folic acid 1000 M C G present होता है। तो इस मेडिसिन के टेबलेट्स को आप लोगों को 30 डिग्री सेल्सियस के नीचे टेम्परेचर में स्टोर करके रखना है और डायरेक्ट सनलाइट और मॉइस्चर से भी प्रोटेक्ट करना है। आप लोगों को हर तरह की मेडिसिन को जो है बच्चों से दूर रखना है। अगर हम लोग जो है प्राइस की बात करें तो 10 टैबलेट्स जो हैं आप लोगों को थर्टी रुपये की मिलेंगी। तो आप लोगों को एक्सपायरी डेट को एक बार चेक कर लेना है और उसके बाद ही जो है किसी भी मेडिसिन को कहीं से भी खरीदना है। मान लो कि अगर आप लोगों को डोसेज लेना भूल जाता है किसी दिन, तो आप लोगों को जब भी याद आता है तो आप लोग जल्दी से जो है उस मिस्ड डोज को जो है लें। अगर नेक्स्ट डे नेक्स्ट डोसेज का टाइम हो चुका है और आप लोगों को याद नहीं आता है डोसेज लेने का, तो आप लोगों को जो है उस डोसेज को जो है स्किप कर देना है। कभी भी आप लोगों को डबल डोसेज को एक समय पे नहीं लेना है। फेरस फ्यूमरेट जो है इसके बीच में एंटी एनीमिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं और ये रिप्लेनिश कर देता है जो भी आयरन आप लोगों की बॉडी के बीच में स्टोर्ड होता है। तो आयरन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है नए ब्लड सेल्स की फॉर्मेशंस के लिए। तो फॉलिक एसिड जो है जो एक विटामिन वी की जो है एक फॉर्म है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है रेड ब्लड सेल्स की फॉर्मेशन में, जिससे कि क्या होता है कि जो भी ऑक्सीजन आप लोगों की बॉडी के बीच में कैरी आउट होना होता है तो वो जो है प्रॉपर वे से हो पाता है। तो बहुत ही ज़्यादा असेंशियल होता है फॉलिक एसिड जो भी अनबॉर्न बेबी के ब्रेन के लिए और साथ में ही स्पाइनल कॉर्ड के लिए। कुछ इस मेडिसिन के टेम्प्रेरी साइड इफेक्ट्स भी देखे जाते हैं जिसके बीच में vomiting, nausea, constipation, diarrhoea, stomach upset हो या फिर आप लोगों के स्टूल का कलर जो है वो चेंज हो जाना। तो ये साइड इफेक्ट्स जो है टेम्प्रेरी होते हैं और कुछ समय के बाद जो है खुद ब खुद जो है डिसअपेयर्ड हो जाते हैं। तो अगर किसी को जो है जो साइड इफ़ेक्ट्स लंबे समय तक रहते हैं तो आप लोगों को जो है डॉक्टर को जो है कंसल्ट करना है इन कंडीशंस में। तो किसी भी मेडिसिन को लेने से पहले या फिर आप लोग इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहते हैं तो एक बार जो है आप लोगों को डॉक्टर को कंसल्ट करना है। अगर इससे पहले आप लोग किसी और मेडिसिन का यूज़ करते हैं तो वो चीज़ भी आप लोगों को डॉक्टर के साथ शेयर करनी है। अगर कोई ब्रेस्ट फीड करवाती है वुमेंस अपने बेबी को तो उन कंडीशंस में क्या होता है कि ये जो फॉलिक एसिड्स का जो कंटेंट होता है तो ये आप लोगों के ब्रेस्ट मिल्क के बीच में भी जो है चला जाता है। तो आप लोगों को एक बार डॉक्टर को पूछ लेना है इन कंडीशंस के रिलेटेड और उसके बाद ही जो है आप लोगों को ब्रेस्ट फीड करवाना है बेबी को। अगर कोई भी वुमेन जो है वो प्रेगनेंसी को प्लान कर रही है तो उसको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वो एक एडिक्वेट अमाउंट में फॉलिक एसिड्स को ले, जहाँ तो वो उस फॉलिक एसिड्स को डाइट से ले या फिर किसी सप्लीमेंट्स के थ्रू जो है ले सकता है।
उससे क्या होगा कि जो भी स्पाइनल कॉर्ड बर्थ डिफेक्ट्स होते हैं तो उनसे जो है बचा जा सकता है। फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी जो है जो पुअर डाइट की वजह से होती है या फिर पुअर एब्जॉर्प्शन जो होती है फूड की उस वजह से होती है। एनीमिया एक ऐसी कंडीशन होती है जिसके बीच में जो बॉडी जो है वो अनफ रेड ब्लड सेल्स को जो है वो नहीं फॉर्म करती है और जिससे कि जो एडिक्वेट अमाउंट में ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है डिफरेंट टिश्यूज़ के लिए तो वो जो है वहाँ तक नहीं पहुँच पाती है। तो ये बहुत ही ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट होता है और एडवाइजेबल होता है कि फेरस फ्यूमरेट और फॉलिक एसिड जो है ये आप लोगों को उतने समय तक के लिए लेना है जब तक आप लोगों के डॉक्टर आप लोगों को बोलते हैं। और डॉक्टर जो है इस चीज़ को आप लोगों को जो है आप लोगों की मेडिकल कंडीशंस के बेसिस के ऊपर ही जो है रिकमेंड करते हैं कि आप लोगों को कितने समय तक जो है इन टैबलेट्स का यूज़ करना है। फॉलिक एसिड जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है प्रेगनेंसी के लिए और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और जो भी बेबी के डेवलपमेंट होती है उसके ब्रेन की, स्पाइनल कॉर्ड्स की। और साथ में ही आप लोगों को कुछ जो प्रोडक्ट्स हैं उनको जो है इस मेडिसिन के साथ कंज्यूम वगैरह नहीं करना है। जैसे कि डेयरी प्रोडक्ट आ गए, जब आप लोग जो है इस मेडिसिन को यूज़ करते हैं तो उस सेम टाइम के ऊपर आप लोगों को डेयरी प्रोडक्ट का यूज़ नहीं करना है, ना ही कॉफ़ी ना ही टी का, क्योंकि जो फेरस फ्यूमरेट और फॉलिक एसिड्स होते हैं तो इससे क्या होता है कि अगर आप लोग इन प्रोडक्ट्स के साथ जो है इसको यूज़ करते हैं तो जो इसकी एब्जॉर्प्शन होगी फेरस फ्यूमरेट और फॉलिक एसिड्स की वो एब्जॉर्प्शन कम हो जाएगी।